नमस्कार दोस्तों MP online CSC business training के इस चैनल पे आप सभी का स्वागत है। जैसे कि gds के रिजल्ट के बारे में अपन चर्चा कर रहे हैं, लगातार बहुत सारे वीडियोस में हम जानकारी देते जा रहे हैं। यहाँ पर एक कमेंट आया था पूनम प्रजापति जी का, जिनका सवाल था, सर मेरा नाम नहीं आया है लिस्ट में, मेरे 100% हैं, हरियाणा से हूँ। तो जैसे लास्ट एक वीडियो में हमने हरियाणा के बारे में जानकारी दी थी, हरियाणा में मैक्सिमम जितने जितना रिजल्ट था उसमें सबसे ज़्यादा 100% का ही रिजल्ट था। उसमें केवल एक 97 वाले एक, एक ही स्टूडेंट था एसटी कैटेगरी से, बाकी ओबीसी, एससी, जनरल जितनी भी कैटेगरी सभी में मैक्सिमम जो रिजल्ट गया था वो 100% ही गया था। अब उसमें से बहुत सारे ऐसे होंगे जिन्होंने गलत एंट्री की होगी, बहुत सारे ऐसे होंगे जिनके मार्क्स गलत भर गए हैं जिस कारण से, या उन्होंने जानबूझ के गलत भरे, तो वो सारे के सारे लोग डीवी में बाहर हो जाएंगे। अब ये एक सवाल आता है कि 100% होने के बाद भी पहली लिस्ट में नाम क्यों नहीं आया, तो इसका कारण जो है वो सिर्फ एक ही कारण हो सकता है कि मान लो आपने जिस प्रेफरेंस के लिए फॉर्म भरा था उस प्रेफरेंस में ऑलरेडी अगर दो चार सीटें हैं, सपोज चार सीट वहां पर अवेलेबल थी या दो सीट अवेलेबल थी, तो उस दो सीट के लिए 100% वाले दो या तीन लोग थे। जितने भी लोगों ने वहां पर प्रेफरेंस को फिल किया था उनमें आपकी एज बाकी लोगों की एज से कम थी, जिस कारण से आ, उनका नाम लिस्ट में आया, आपका नाम लिस्ट में नहीं आया। यहां पर यह प्रेफरेंस दिया जाता है कि अगर मान लो किसी पर्टिकुलर प्रेफरेंस में किसी पर्टिकुलर बीओ के लिए दो लोगों के सेम परसेंटेज अगर है और दोनों लोगों ने एक ही जगह पे आवेदन किया है, तो वहां पर उनकी एज जो है उसके आधार पर उसको फैक्टर मानते हुए लिस्ट में नाम दिया जाता है। जिसकी एज ज्यादा होती है उसको पहले प्रेफरेंस दिया जाता है। इस कारण से हो सकता है कि आपका नाम लिस्ट में नहीं आया है। और अभी ये लिस्ट जो आई है पहली लिस्ट, इसके बाद अभी और भी लिस्ट आने वाली है, क्योंकि जिस प्रकार का रिजल्ट अभी पहली लिस्ट में दिखाई दे रहा है उसके हिसाब से बहुत सारे लोग अभी डीवी में बाहर होने वाले हैं, जिस कारण से अभी भी पोस्ट बाकी रहेगी और इस पोस्ट को फिलफिल करने के लिए आगे लिस्ट और भी अभी आने वाली है। यदि आप चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और भी इसी प्रकार से gds से संबंधित ऑनलाइन एप्लीकेशन से संबंधित जितनी भी ऑनलाइन फॉर्म आते हैं उससे संबंधित जानकारी वीडियोस हम लगातार आपको इस चैनल के माध्यम से देते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में।